नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ok money app से हम लोगों को पेमेंट मिलता है कि नहीं। proof के साथ दोस्तों मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। अब देखिए दोस्तों, वैसे तो मैंने यूट्यूब पे सर्च करके देखा तो काफ़ी सारे लोग वीडियो के स्टार्टिंग में ही proof दिखा रहे हैं, बट जो रियलिटी है ना दोस्तों वो आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिल जाएंगी। जो payment proof लोग दिखा रहे हैं वो यहाँ पर दोस्तों पेटीएम में दिखा रहे हैं, फोन पे में दिखा रहे हैं, बट इस एप्लीकेशन में दोस्तों वो अर्निंग नहीं दिखा रहे। इस एप्लीकेशन में जो ट्रांजैक्शन है दोस्तों, जो पेमेंट हिस्ट्री है तो वो नहीं दिखा रहे। एप्लीकेशन के अंदर की ट्रांजैक्शन हिस्ट्री दोस्तों दिखानी चाहिए। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि हम लोग जैसे वॉलेट में आते हैं एप्लीकेशन में तो यहाँ पर हम लोगों को पेमेंट हिस्ट्री देखने को मिल जाती है। तो भाई यहाँ पर लोगों ने दिखाना चाहिए, ठीक है। तो इसलिए शक होता है दोस्तों कि जो लोग बता रहे हैं यूट्यूब पे वो हो सकता है कि भाई फेक जानकारी बता रहे हैं, फेक payment proof दिखा रहे हैं। अब चलिए बात करते हैं withdrawal के बारे में। तो यहाँ हम वॉलेट पे क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों दो withdrawal मेथड है, पेटीएम और फोन पे। तो यहाँ पर हम लोग चूज करेंगे पेटीएम को। तो फिलहाल हम पेटीएम चूज करेंगे और यहाँ पर हम लोगों को अपना नेम डाल देना है जो पेटीएम में है। उसके बाद पेटीएम नंबर यहाँ डालना है और अमाउंट यहाँ पर डालना जितना हम विड्रॉ करना चाहते हैं। तो चलिए मैंने डाल दिया है। वैसे यहाँ पर मिनिमम withdrawal लिमिट मेंशन नहीं किया गया है, तो हम लोग यहाँ पर विड्रॉ पर क्लिक करके देखेंगे। तो यहाँ पर हम विड्रॉ पे क्लिक करेंगे तो नीचे दिखा रहा है भाई तीन सौ रुपये का मिनिमम withdrawal लिमिट है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो तीन सौ रुपये दिखा रहा है। मतलब जब आप तीन सौ रुपये कमा लेंगे तभी आप लोग यहाँ से विड्रॉ लगा सकते हो। अब यहाँ पर बात यह आ जाती है कि अगर आप लोग तीन सौ रुपये कमा लेते हैं, वैसे इतना मुश्किल नहीं है एप्लीकेशन में तीन सौ रुपये कमाना, अगर आप कमा लेते हैं तो क्या आप लोगों को पेमेंट मिलेगा? तो देखो यार इसकी गारंटी काफ़ी कम है, आप लोगों को पेमेंट मिलेगा इसकी गारंटी काफ़ी कम है दोस्तों। मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ये एप्लीकेशन आपको पेमेंट नहीं देगा, क्योंकि देखिए दोस्तों आप लोग जो भी टास्क कंप्लीट करेंगे, आप लोग स्पिन करेंगे या फिर कैप्चा फिल करेंगे तो एप्लीकेशन को अर्निंग होती है ऐड के थ्रू, ठीक है। एक कैप्चा फिल करते हैं आप लोग, कैप्चा फिल करने के बाद में आपके सामने एक ऐड आता है, ऐड के थ्रू एप्लीकेशन अर्निंग करता है। तो हर एक ऐड से एप्लीकेशन को कितनी अर्निंग हो सकती है दोस्तों? मैक्सिमम एक रुपया या फिर इससे कम। लेकिन एप्लीकेशन आपको एक रुपया दे रहा है दोस्तों, ठीक है, एक ऐड देखने का। तो यार एप्लीकेशन को इसके अंदर मुनाफा नहीं हो रहा है। अगर वो आपको सीधा एक रुपया दे देगा हर एक ऐड का और पेमेंट भी दे देगा तो एप्लीकेशन लॉस में चला जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि एप्लीकेशन आपको पेमेंट नहीं देगा। एप्लीकेशन में इजीली अर्निंग हो रही है, साथ ही दोस्तों यहाँ पर कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना है। चालीस रुपये ये फ्री में स्टार्टिंग में दे रहा है, ठीक है दोस्तों। तो इसलिए मुझे लगता है दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको पेमेंट नहीं देगा। एंड दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है ना, इसके यहाँ पर हम प्ले स्टोर पर रिव्यू भी नहीं चेक कर सकते। तो यार जो लोग रिव्यू डालते हैं यहाँ पर तो हम लोगों को सभी लोगों को यहाँ पर दिख जाते हैं वो रिव्यू, तो इसलिए एप्लीकेशन ने अभी रिव्यू यहाँ पर चालू नहीं किए हैं दोस्तों। आप लोगों को टाइम वेस्ट मत कीजिए दोस्तों। मैं आप लोगों को दूसरा एक रियल अर्निंग ऐप या फिर रियल अर्निंग ऐप का वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो उसको आप लोग देख लीजिए, उससे आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। वैसे दोस्तों इस एप्लीकेशन के बारे में कोई ज़रूरी जानकारी हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन जरूर से चेक करना।